एलो फ्रेंड्स I am champion महिपाल आज हम HTML में सीखेंगे कि हम mark you tag का किस तरह से use कर सकते हैं तो सबसे पहले हम HTML लिखेंगे उसके बाद head then title then closing of head and start of body हम body के अंदर mark you tag का use करेंगे हम सबसे पहले mark you tag लिखेंगे एम में आर क्यो यू डबली then हमें जो भी टेक्स्ट mark you tag में देना है जो भी हमें स्क्रोल करवाना है हम उस टेक्स्ट को लिखेंगे then हम mark you tag का end कर देंगे then body का end then HTML का end उसके हम इसे save करेंगे मैंने इसे already save कर दिया है तो मैं आपको output शो कर पाम यह रही है इसकी output मैंसे जो मैंने लिखा था मेरा नाम champion महीं पाल right to left by default scroll होता हुआ को दिख रहा है तो इसके अंदर हम कुछ attributes भी use कर सकते है attributes क्या होता है कि अगर हम किसी tag को special features देना चाहते है special look देना चाहते हैं तो हम attributes का use करते हैं इसके अंदर attributes हम use कर सकते हैं काफी है सबसे पहले मैं आपको पता रहा हूं height मैं दे रहा हूं इसकी आम में जो देनी है वो double course में देनी होती है है मैं दे रहा हूं इसकी 100px उसके राद हम width दे रहे हैं दे रहे हैं कितनी देफ 500px हम background color दे सकते हैं bg color color की spelling होती है इसके अंदर मैं दे रहा हूं red इसको हम save करेंगे आई output देखते हैं यह कि हमने refresh यह आ गया width हो गई 500 height हो गई 100 and background हो गया red यह है हमारा attributes थैंक्यू